ग्रण अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर्मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डैनिक राशिफल ये राशिफल एक फरवरी 2022 मंगलवार का दिन है माग महा के कृष्णपक्ष की अमवस्याती थी है मोनी अमवस्या का महा पर्व इसी दिन रहेगा और इस दिन मोन वरत धारन करके मोनी अमवस्या का विशेश पूजन अर्चन किया जाता है तथा मोनी अमवस्या पर ब्राम्मन को अन्यदान वस्त्रदान गोदान का विशेश पुण्यफल प्राप्त होता है इस दिन ब्राम्मनों को भोजन करवाने का भी विशेश पुण और बढ़ाईया भगवान लक्ष्मी नारायन का भरपूर आशिरवाद आपके जीवन पर सदेव बना रहे। तीन बजे से शुरू हो करके साड़े चार बजे तक रहेगा। राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मंगलिक का रिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए। हलाकि राहुकाल करनरने आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के नुसार कर सकते हैं। क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है। दैनिक ग्रह गोचर के दिह हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरिदेव जो की मकर राशी में, वही चंदरमा भी मकर राशी में, मंगल ग्रह धनु राशी में, बुद्ध ग्रह मकर राशी में, देव गुरु ब्रहसपती जो की कुम्ब राशी में, शुक्र ग्रह धनु र धनलाब के साथ साथ कारिक्षतर में उन्नती तथा प्रगती के भी उत्ताम आउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं। साथ ही धनलाब के भी एक अच्छे आउसर इनको मिलने का योग बन रहा है। कुल मिला करके इन पांच राशी वालों के लिए दिन सबसे विशे साबित अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सबी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल पताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी इस समय उचित ग्रहस्तिती आपका सकारात्मक रवया आपके लिए महत्यपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त करवाएगा। समय का भरपूर्श सद्व्योग करें। रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होंगे। भविश्य स अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। राजनितिक तथा सामाजी कारियों के प्रति आपका रुजहान बढ़ेगा। और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे। नए वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी। यदि आपने उधार पैस प्रिदने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए। इससे आपके महत्वपूर्ण काम अटक सकते हैं और उपाई के रूप में यदि आप चने की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की। आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे। इससे आपकी मानसिक वा शारिरिक ठका अब दूर हो जाएगी। तथा एक नई उर्जा का प्रवाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे। आर्थिक व्यवस्था में सुधार होगा, दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा। और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उप्योग करना आपके लिए जाकात होगी, लंबी चर्चा होगी और जो चर्चा होगी आगे चल करके आपको ही फाइदा देगी। और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे। कोई महत्वपूर्ण शुरुवात हो सकती है तथा धनलाप के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं। उपाई के कुछ कार्य योजना आपकी तयार होगी, नया घर आप खरीद सकते हैं या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्ष करेंगे। धार्मी कार्यों में आपकी विशेश रुची रहेगी, परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका व्यतीत होगा। आर्थ भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, कोट कचरी के मामलों में आपको फाइदा होगा और मानसिक तनाव से आपको मुक्ती मिलेगी, रिष्टेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस लाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं तुलाराशी की, आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आवाज अवश्य सुने, जैसे आपको अवश् के रूप में किसी भी ब्राम्वन को या साधू संत को गुड और तिल का डान करेंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासे की, धार्मी कारिय में आपका विशेस रुजहान रहेगा, तथा समाज में लोग आपको पसंद करेंगे, आपका रुद्बा बने रहेगा, और लक्ष के प्रती आप एकागर जित रहेंगे, सफलता आपको वश्च ही प्राप्त होगी, नया वाहन, नई वस्तु खरिदने के विशे में आप विचार वेमर्श कर सकते हैं, उपाई के रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल, गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके इस्तनान करेंगे, तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रं आपका नारंगी होगा, अब हम बात करते हैं धनुराशी की, इस समय शारीरिक और मानसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक कारियों में आपका रुजान रहेगा, इस्ताई संपत्ती भूमी भवन वाहन की खरीत फरोक्त की कोई योजना चल रही है, तो उ उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, आज किसी जर्वत्मन मित्र की सहायता आपको करनी पड़ेगी, और ऐसा करके आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी, और अध्यनरत बच्चों को अपनी महनत के मरोवांचित परिडाम हासील होगे, जिससे उनका होसला और आत्मिश्वास और अधिक बढ़ने वाला है, उपाई के रूप में यदि आप शंकर भ राशी की, इस समय ग्रह गोचर आपके अंडर भरपूर मनोबल्व आत्मिश्वास पेदा करेंगे, सामाजिक रूप से आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, लोग आपको पसंद करेंगे, आपको नोकरी में नया आप काम नई जम्मेदारी मिलने का योग है, पदो नती भी आपको प्राप्त हो सकती है, आपको स्वभाव में सोम्यतावा आदर्श बना करके रखना बहुत आवश्यक होगा, उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और दाल याने खिचडी का डान करेंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आप आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे, इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी, पारिवारिक माहुल सकारात्मक रहेगा, ससुराल पक्षि से कोई खुशी भरा समाचार आपको प्राप्त होने वाला है, उपाय के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से निकलेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक स साथ होगा, भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा, तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं, हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों क आपको शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजे, आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण, साधर धन्यवाद में